रामदाम दोस्तों आप सभी का मेरे यूटूब चैनल पर स्वागत है आसा करते हूँ कि आप सब ठीक होंगे आज मैं पुदिना और धनिया की लसी बनाने जा रही हूँ इसके लिए मैंने एक जूटी पुदिना लिया है और एक जूटी धनिया अब मैं इसको बारिक बारिक कट करूंगे और दुलाई करके जार में डाल लूँगे इसमें दो हरी मिर्ची डालूँगी और काला नमक डालूँगी आदी से भी कम चम्मच है जाहिए आप सादन नमक भी डाल सकते हो एक कप के करीब मैं इसमें पानी डालूँगी और इसको अभी ग्राइन्ट मैंने जग लिया है इसमें एक लिटर दही डाला है अब इसकी मैं लस्सी बनाऊंगी अब ये लस्सी बन गई है अब मैं इसमें ये पेश्ट बनाया था ये डाल दूँगी और अब इसमें मैं ठंडा पानी डालूँगी और अब इसको अच्छे से फिर्षे मिक्स कर लेंगे अब इसमें आधी चमच बुना जीरा डालूँगी और इसको भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से मैं आपको यह लस्टी की लासु में डाल के दिखाती हूं इसका कलर इतना अच्छा आया है लस्टी का अभी मैं इसको थोड़ा सा सुन्दर लगने के लिए जीरा डालूंगी यह बहुत ही आसान रेस्टी है आप यह लस्टी जरूर बना के देखना एक वार जरूर मेरे तरीके से ट्राई करना यह आपको बहुत पसंद आएगी गर्मियों में ठंडी ठंडी लसी का मजाई कुछ अलग है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें